भगवान बिर्शा मुन्णा ने, हमारे अनेका नेक आदिवासी सेनानियों ने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहूती दी थी, लेकिन उनके लिए आजादी के स्वराज के माइने क्या थे, भारत की सत्ता, भारत के निर्ने लेने की अधिकार शक्ति, भारत के लोगों के पास आये, ये स्वाधिन्ता संग्राम का एक स्वाभविक लक्ष था, लेकिन साथ ही, धर्ति आवा की लड़ाई, उस सोच के खिलाब भी थी, जो भारत की आधिवासी समाज की पहचान को मिटाना चाहती थी, आधूनिक्ता के नाम पर, विविक्षता पर हमला, प्राचिन पहचान और प्रक्तुति से स्छेड़शाट, भगवान मिर्सा मुंडा, जानते थे, कि ये समाज के कल्यान का रास्ता नहीं है, वे आधूनिक्त सिक्षा के पक्षगर थे, वो बदलावों की वकालत करते थे, उन्होंने अपने ही समाज की कुर्तियों के, कमियों के खिलाब, बोलने का साहच भी दिखाया, असिक्षा, नशा, बेदभाव, इन सब के खिलाब, उन्होंने अभियान चलाया, समाज के कितने ही युवाओं को जागरुक किया, नईतिक मुल्यों और सकारत्मक्त सोच की ही ये ताकत थी, जिसने जन जातिय समाज के भीतर एक नई उर्जा फुक दी थी.